इस वीडियो अपडेट में हम बात करेंगे मुंगेर से मिर्जाचौकी के बीच Forelane Road का क्या है अपडेट और यह काम कहां तक पहुंचा है। इस वीडियो को शुरू करते हैं, उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो कर लें। मुंगेर से Bhagalpur Mirzachowki fore lane greenfield corridor का निर्माण कार्य तेजी से चल रहा है। कई जगहों पर इसके निर्माण में सुस्ती भी देखी गई है, लेकिन बरसात के मौसम में निर्माण कार्य में बाधा आई थी और उसके बाद से अब काम की रफ्तार में तेजी पकड़ चुकी है। मुंगेर से मिर्जाचौकी तक ये सड़क चार पैकेज में बनाया जाएगा। अभी पुलिया बनाने का काम हर जगह पर तेजी से हो रहा है। इसके अनुसार चार पैकेज में तैयार हो रहे munger mirzachowki fore lane सड़क में छोटी पुलिया बनने का काम आधा से अधिक हो चुका है, जबकि बड़ी पुलिया बनने का काम अभी बाकी है। जिन क्षेत्रों में जल जमाव की समस्या है वहां फ्लाई एश से उस एरिया को भरने का काम किया जा रहा है और साथ ही पिछले कुछ महीने बारिश की वजह से निर्माण कार्य बाधित रहा था और उसके किनारे के क्षेत्र में बाढ़ के कारण काम को रोकना पड़ा था। अब फिर से उन जगहों पर काम तेजी से शुरू हो चुका है और इसके अलावे पीरपैती बाड़ाहाट मुख्य मार्ग पर जगदीशपुर मोड़ के पास अंडरपास तैयार किया जा रहा है। छोटी पुलियां बनाने और मिट्टी भराई का काम कई जगहों पर तेजी से हो रहा है। सुल्तानगंज में मिट्टी भराई और डंपिंग के साथ साथ अंडरपास का भी काम चल रहा है। वहीं कहलगांव में तीसरे और चौथे पैकेज का काम चल रहा है, लेकिन यहाँ मुआवजा को लेकर बाधा सामने आ रही है लगातार। आपको बता दें कि इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए 2024 तक का पूरा लक्ष्य रखा गया है और उम्मीद करते हैं कि 2024 तक यह ग्रीनफील्ड कॉरिडोर तैयार हो जाएगा, जो कि मुंगेर से मिर्जाचौकी वाया भागलपुर के रास्ते बनाया जा रहा है। आने वाले नेक्स्ट वीडियो अपडेट में कई और Latest Update आपको हम देंगे। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं, साथ इस वीडियो को शेयर करें अन्य अपडेट के लिए।